अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं सब? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश रखे। आज मैं आपके साथ एक और डिफरेंट स्टाइल में ये लेकर आई हूँ, कुर्ती कह लें या इसको शर्ट कह लें, जो भी कह लें। इसको हम सिंपल शर्ट को हम कैसे घर में ही रेडीमेड शर्ट की लुक दे सकते हैं। ये मैंने इसके ऊपर कंप्यूटराइज मशीन के साथ मैंने इसके ऊपर ये कढ़ाई की है। उसी के साथ ही मैंने इसको ये साइड से मैंने भी सारा इसको एक साइड से मैंने कंधे की सिलाई से शुरू करके इसको चाक दामन बीच में ही दूसरी साइड तक सारा मैंने ऐसे ही बनाया है इसे, और एक साथ ही एक ही सिलाई से ये तैयार हुई है। फिर बाद में मैंने इसको जोड़ दिया है। ये सिंपल कुर्ता है सीधा, जो पहना हुआ बहुत अच्छा लगता है। ये कॉलिंग कॉलेज गोइंग लड़कियों के लिए और जो हमारी आजकल की बच्चियां हैं उनके पहना हुआ ये बहुत अच्छा लगता है। इसके साथ स्लिम स्मार्ट सी लुक आती है। और इसके साथ ये मैंने इसको चाइनीज़ बैन वाला गला बना दिया इसका। आइए अब इसकी कटिंग करते हैं। ये मैंने शर्ट की कटिंग कर ली हुई है, जितनी मुझे इसकी लंबाई चौड़ाई चाहिए थी। मैंने इसको एक नॉर्मल शर्ट से मैंने इसको दो दो इंच दोनों साइडों से टोटल चार इंच बढ़ा कर रखा है। तो इसे मैं तैयार बीस इंच करूँगी, आप इसे इक्कीस इंच भी कर सकते हैं। मैंने दोनों साइडों से दो दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है और इस तरह मैंने इसको प्रेस के साथ इसके ऊपर निशान बिठा लिया है। और ये मैंने रोल बुकरम लिया है पट्टी वाला, जिसकी एक इंच चौड़ाई है। ये ही मैं इसके चारों तरफ पेस्ट कर दूंगी अंदर वाली साइड पर। ऐसे मैं इसको इस तरीके के साथ पेस्ट कर दूंगी। सबसे पहले तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जो मेरे चैनल को जो नए देखने वाले हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो फिर मुझे अच्छे अच्छे से कमेंट्स करें ताकि मेरा हौसला बढ़े कि मैं आपके लिए मज़ीद अच्छे से डिज़ाइन लेकर आ सकूं। ये मैंने इसको दो दो इंच का निशान लगा लिया हुआ है इसके ऊपर। अब मैं पहले इसका कंधे का साइज़ लूँगी कि मुझे इसके ऊपर कंधे की कितनी खुलाई चाहिए और चौड़ाई। मैं वो निशान लगा कर तो फिर उसके नीचे से मैं इसके ऊपर पेस्ट करूँगी बुकरम को। ये मैंने अपने तीरे का निशान लगा लिया है, जितना मुझे ये इस शर्ट का तीरा चाहिए उसके हिसाब से आप अपने साइज़ के हिसाब से इसको कर सकते हैं।
ये एक डिफरेंट स्टाइल में तैयार होगी शर्ट, जो आपको बहुत पसंद आएगी। ये बिल्कुल ऐसे ही बन जाएगी जैसे रेडीमेड कपड़े की है। अगर आपके पास नहीं भी कंप्यूटराइज मशीन है तो आप सिंपल सिलाई मशीन से भी इसके ऊपर डबल धागा जैसे फिरकी में डाल के या ऊपर भर के उसके डबल या ट्रिपल तार में वो आप सिंपल थ्रेड जो होता है उसके साथ भी आप इसके ऊपर सिलाइयाँ लगा लें। इसी तरह ना आप ये डिज़ाइन बनाएँ तो सीधी सिलाइयाँ लगा लें इसको एक एक पैर के वक्फे से, जो हमारा सिलाई मशीन का पैर होता है उसके साथ, तो फिर ये तब भी ये डिज़ाइन बहुत अच्छा बनेगा। तो मेरे पास ये मशीन थी तो मैंने कहा चले इसी के साथ मैं अब डिज़ाइनिंग करती हूँ और आपको भी दिखाती हूँ। इंशाल्लाह मैं इसके ट्राउज़र की वीडियो भी आजकल में ही अपलोड करूँगी। ये मैंने जो निशान दो दो इंच का बिठाया था उसी के हिसाब से मैंने ये सारी सारी शर्ट के चारों तरफ मैंने ये बुकरम पेस्ट कर लिया हुआ है। अब इसके मैं दामन पर भी ऐसे ही लगाऊंगी। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, कम अज़ कम वीडियो को आप फुल वॉच करें, अगर नहीं कर सकते तो कम अज़ कम चार पाँच मिनट तो ज़रूर किया करें, कम अज़ कम तीन चार मिनट ज़रूर दिया करें वीडियो को। और हम सबको चाहिए कि हम एक दूसरे की सपोर्ट करें और फुल सपोर्ट करें ताकि सभी कामयाब हो सकें। ये देखिए मैं प्रेस करके इसको ऐसे बिठा लूँगी, ऐसे ही। ये दामन से भी मैंने इसको ऐसे ही फोल्ड कर लिया है। ये देखें, अब हम करते हैं इसकी सिलाई शुरू। जो हमने इसके ऊपर डिज़ाइन बनाना है, ये मेरी कंप्यूटराइज मशीन है, इसके ऊपर ये जो 26 नंबर वाला डिज़ाइन होगा मैं वो बनाऊंगी। ये मैंने सिंपल धागा लिया है जिसके साथ हमारे कपड़े सिलाई होते हैं। सिंगल सिंगल तार है, इसके इसमें डबल तार डालने की ज़रूरत नहीं है धागे की। ये देखिए अब मैं इसको ऐसे रखूँगी। मैंने इसको किसी चीज़ के साथ पेस्ट नहीं किया, चिपकाया नहीं है, सिर्फ बुकरम पेस्ट किया है और इसको मैंने प्रेस कर लिया है। इसी के साथ मैं ये सिलाइयाँ लगा दूँगी इसकी। पहले मैं इसके साथ किनारे के साथ बिल्कुल पैर का जो होता है हमारा वो वाला फासला जो होता है उसी के हिसाब से मैं इसकी ये सिलाई लगाऊंगी। यहाँ से ज़रा थोड़ा सा वो मेरा कैमरा जो हिल रहा है वाइब्रेशन की वजह से।
ये देखें ज़िग ज़ैग का जो डिज़ाइन बन रहा है, पैर के हिसाब से, किनारे से मैं इसको पैर के हिसाब से, फिर मैं इसको ज्वाइंट करूँगी जो इसी मशीन में डबल सिलाई आ जाती है उसके साथ। आप मेरी वीडियो को देखते जाएँ और एंजॉय करते जाएँ। ऐसे ही मैं इसके चारों तरफ ये सिलाई लगा लूँगी। कंधे की एक साइड से मैं शुरू करूँगी जो मैंने निशान लगाया था बाजू का, जिसको तो फिर इसको मैं दूसरी साइड तक ले जाऊँगी ऐसे ही। ये देखें, ये मेरी एक साइड से ये कंप्लीट हो गई। अब मैं इसी तरह दूसरी साइड पे भी लगाऊँगी उसी हिसाब से, जिस तरह मेरा बुकरम है उसी के हिसाब से किनारे की सिलाई छोड़ के तो वो मैं लगाती जाऊँगी। ये हमारी डबल सिलाई हो जाएगी। ये देखें, ये मैंने इसकी डबल सिलाई कंप्लीट कर ली हुई है। अब मैं दोनों शर्टों का दिखा रही हूँ आपको। मैंने दोनों साइडों पर ये देखें, शर्ट की दोनों तरफ मैंने सिलाई लगाई है। अब मैं इसके कंधों की कटिंग करूँगी और फिर मैं इसकी नेक तैयार करूँगी पहले, तो फिर हम इसको आपस में जोड़ देंगे। ये मैं चाइनीज़ बैन वाला गला बनाऊंगी इसका, फुल पट्टी आगे से जो पीछे को बैन जाता है इसका एक ही सिलाई के साथ। इसी तरह की पट्टी मैं उसकी भी तैयार कर लूँगी, जैसे ये मैंने सिलाइयाँ लगा के तैयार की हैं। ये मैंने इसकी पट्टी तैयार कर ली हुई है। अब मैं इसकी कटिंग करूँगी जितनी मुझे इसकी लंबाई चौड़ाई चाहिए। ये ऊपर से मैं तीन इंच पे निशान लूँगी इसका। और नीचे से ये मैं इसका तकरीबन ये सत्रह इंच पे निशान लूँगी, सोलह इंच पे। फिर ये मैं इसकी कटिंग करूँगी और ख़ुद ही ये जब हम सिलाई का मार्जिन छोड़ के तो जब हम इसे तैयार करेंगे तो ये हमारा सत्रह इंच का तैयार हो जाएगा। कटिंग मैं इसकी सोलह इंच पे करूँगी।
ये देखिए मैंने ये निशान लगा लिया हुआ है, तो मैं इसी के हिसाब से इसी कटिंग कर दूँगी। इधर से मैं इसका कट लगा लूँगी जो हमारा वी का बनेगा। पहले मैं इसके आपस में तीरे लगाऊंगी। ये मैं दो शर्ट का अगला और पिछला जो हमारा तीरे का, इसको मैं सीधा रख के तो मैं इसको पहले गुम सिलाई का करूँगी, थोड़ी सी हल्की सी पैर की सिलाई लगाऊंगी, क्योंकि ये जब कॉलर में आ जाएगा, बैन में आ जाएगा, तो फिर उसकी वजह से इसका ओवरलॉक होना ज़रा थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो मैं इसको पहले गुम सिलाई का लगा लूँगी तीरे को। वैसे भी ये सारी शर्ट हमारी तकरीबन ऐसी तैयार होगी कि इसकी कोई भी सिलाई हमारी जो है ओवरलॉक नहीं करवानी पड़ेगी। सिर्फ बाजू के जो हम जब कंधे इसको लगाएंगे, बाजू लगाएंगे, तो वो बाजू की और ये कंधे की जो होती है इसकी सिलाई सिर्फ वही ओवरलॉक होगी, बाकी सारी ये गुम सिलाई में आ जाएगा। ये अब हम इसको मैं पलट के इसको पूरी सिलाई कर दूंगी ऐसे। ये हमारा तीरा इसका गुम सिलाई में जुड़ गया। ये देखिए अब हमारे धागे नहीं निकलेंगे। अब हम इसका सेंटर करेंगे, पिछले गले का बिल्कुल सेंटर से ये निशान लगा लेंगे। इसी तरह हम इसका भी, ये जो हमने गले की पट्टी तैयार की है, इसका भी निशान लगा लेंगे। चौक से सेंटर करके इसका निशान। वैसे ये सिलाई का जोड़ है इसमें, लेकिन फिर भी मैंने ये आपके लिए चौक से निशान लगा लिया सेंटर में। इसको सीधा बिछा लेंगे। इधर से हम ये YouCut कर देंगे थोड़ा सा, जो हमारा सिलाई जहाँ तक आएगी। ऐसे इसको अंदर रख के जितना हमारा सिलाई का मार्जिन है उसी के साथ मैं इसकी ये सिलाई लगाती जाऊंगी। ये मैं आर्जी सिलाई लगाऊंगी क्योंकि बाद में मैंने इसके ऊपर वो कंप्यूटर मशीन से फिर सिलाई लगाऊंगी, जिससे ये हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा। इसीलिए मैं ये फुल शर्ट की स्टिचिंग आपको दिखा रही हूँ कि हम कैसे सिंपल जो सादा आजकल प्लेन कपड़ों का फैशन है, बहुत ज़्यादा फैशन में है, तो उसके ऊपर हम घर में ही कैसे इसको रेडीमेड शर्ट की लुक दे सकते हैं। नए सीखने वालों के लिए तो ये बहुत बेस्ट है मेरी वीडियो। उम्मीद है कि उन सबको ज़रूर पसंद आएगी।
जिधर मैंने ये कट लगाया था वहाँ तक मैं इस सिलाई को ख़त्म कर दूँगी और इधर से ही मैं दूसरी तरफ भी ये सिलाई कर दूँगी। अब मैं इसका जोल ख़त्म करके तो इधर से प्रेस करूँगी और ऊपर से फिर ये सिलाई लगा दूँगी। ये देखिए कितना नीट हमारा ये बैन वाला गला तैयार हो गया है। अब मुझे जितनी इसकी लेंथ चाहिए उतना मैं इसके नीचे कपड़ा लगा दूँगी। मैंने ये सात इंच पे तीरे से सात इंच पे निशान लगाया है। ये देखें, एक आर्जी सी सिलाई मैं इसके ऊपर भी लगा दूँगी ताकि मुझे कंप्यूटर मशीन में ये लगाते हुए ज़रा भी मुश्किल पेश ना आए। ये मैंने इसके बाजू भी इसी तरह तैयार कर लिए हुए हैं और इसको जो मैंने साइडों से इसके पट्टी लगा के इसको जोड़ना है तो वो मैंने पट्टी भी तैयार कर ली है। अब ये मेरी सारी सिलाई हो जाएगी कंप्यूटर मशीन से। ये एक साइड से पहले मैं ये गला बनाऊंगी, गले की जो मैंने सिंगल सिलाइयाँ लगानी है वो मैं लगा लूँगी। उसी कलर का धागा है। ये इस मशीन से जैसे हम दूसरी सिलाई मशीन में, सिंपल मशीन में डबल तार करके धागे की तो सिलाई लगाते हैं, इसमें हमें डबल तार करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें यही हमें वो हम बस सेलेक्ट करेंगे उस डिज़ाइन को तो वही हमारा बनता जाएगा। ये भी हमारा डबल धागा हो गया। इसी तरह मैं दोनों साइडों पर लगा लूँगी और इसी तरह ही मैं शर्ट के चारों तरफ लगाऊंगी सिलाई।
अब मैं कंधे से जितना मैंने चाक नीचे से खुले रखने हैं उतना मैंने ये निशान लगा लिया हुआ है कमर का। फिर मैं उतना हिस्से को बंद कर दूँगी। ये पट्टी नीचे रख के तो मैं इसको ये सिलाई लगाऊँगी सेंटर में बिल्कुल इसके। पट्टी के हाफ हमारा दूसरी साइड से जाएगा और हमारी ऐसी शर्ट बंद हो जाएगी। नीचे से चाक हमने जितने खुले रखने हैं वो मैंने उतना हिस्सा पे निशान लगा के उतना छोड़ दिया हुआ है। अब मैं इसी तरह ये सिलाई सारी चारों तरफ घुमा दूँगी और दूसरी साइड का भी चाक इसी तरह जोड़ते हुए जाऊँगी शर्ट के नीचे से पट्टी के साथ। जैसे मैंने इधर से जोड़ा था ऐसे ही मैं इसको भी जोड़ दूँगी। ऐसे ही मैं इधर से भी सिलाई लगाऊँगी और ये हमारी शर्ट हो जाएगी कंप्लीट। फिर मैं आपको बाजू लगाकर इसकी फुल लुक दिखाऊंगी शर्ट की। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगेगी। थोड़ी लंबी है लेकिन ये मैंने फुल शर्ट की वीडियो शेयर की है आपके साथ, इसलिए आपको थोड़ी लंबी लग रही होगी। फिर भी आप मेरी वीडियो कोशिश करें फुल वॉच करें और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और मुझे बताएं कि आपको ये मेरा डिज़ाइन कैसा लगा है। मुझे आपके अच्छे अच्छे से कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। अब इसी तरह ही मैं इसकी ये सारी सिलाई कंप्लीट कर दूंगी।
ये हमारी हो गई है शर्ट तकरीबन तैयार। अब मैं इसके बाजू लगाऊंगी और फिर मैं आपको फुल शर्ट की ये दिखाऊंगी। ये देखें, ये हमारी साइडों से ऐसे नज़र आएगा चौक, ये हमारे चौक हैं और ये कमर की सिलाई है। ये सिंपल कुर्ता हमारा रेडीमेड लुक का घर में ही तैयार हो गया है। अब मैं इसके बाजू लगाऊंगी। बाजू के भी सेंटर में जो जोड़ था उसको भी मैंने ऐसे ही कवर किया है जैसे मैंने इसकी साइडों की सिलाइयाँ लगाई हैं। ये हमारी हो गई फुल शर्ट तैयार। उम्मीद है कि आपको मेरी ये अच्छी लगेगी वीडियो और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। अपना और अपने प्यारों का बहुत सा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।